Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. Today we will discuss class seven science. Chapter name is Physical and Chemical Changes. बच्चे सेवन्थ क्लास में हो गए हो आप। आज हम Science का physical and chemical changes chapter पढ़ेंगे। अब आपको एक बार मैं रिकॉल करा देती हूँ, सिक्स्थ में आपने चैप्टर पढ़ा था चेंजेस अराउंड अस, उसके बीच में हमने Physical and Chemical Changes थोड़ी सी पढ़ी थी। अब आप जैसे बड़े हो गए हो, सिक्स से सेवन्थ क्लास में हो गए हो, तो सेवन्थ क्लास में अब ये उसमें बहुत थोड़ा सी इंट्रोडक्शन थी, अब आपको पूरी डिटेल में इसके बारे में चैप्टर है Physical and Chemical Changes का, ठीक है। तो चलो अभी हम ये शुरू करते हैं चैप्टर। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और subscribe करो इस चैनल को, ताकि आपको latest updates मिलती रहे। चलो let's go on. सबसे पहले Physical and Chemical Changes में हम पहले कुछ ज़रूरी बातें करेंगे डिस्कस, जो आपको पता होना चाहिए। कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं जो इस चैप्टर को स्टडी करने से पहले आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, ताकि आपको आप इजीली इस चैप्टर को समझ सको, ठीक है। तो हम वो फिजिकल हम वो बेसिक फैक्ट्स को डिस्कस करते हैं। सो, देखो, पहले हम पहली बात करते हैं हम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की। जो हमारी सब्सटेंसेस हैं, चीज़ें हैं, उनकी हम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जैसे कलर, शेप, साइज, स्टेट, उसको हम फिजिकल प्रॉपर्टी बोलते हैं, ठीक है। अगर आप रिकॉल करो, फिजिकल चेंज में फिजिकल प्रॉपर्टीज़ चेंज नहीं होती सब्सटेंस की। फिजिकल चेंज में क्या होता है कि जब आपकी शेप ना शेप चेंज, अगर शेप चेंज होगी, साइज चेंज होगी, कलर चेंज हो गया या स्टेट चेंज होगी, उस केस में उस वो सब्सटेंस अपनी ओरिजिनल फिजिकल प्रॉपर्टी को चेंज नहीं करता, लूज नहीं करता। So these are the physical properties. अब हम डिस्कस करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? केमिकल प्रॉपर्टीज वो होती हैं जिसमें जो आप देखो केमिकल चेंज क्या होता है। केमिकल चेंज में हमने हम जो टू सब्सटेंसेस रिएक्ट करेंगे एक दूसरे के साथ, तो आपकी एक नया नई सब्सटेंस बनती है, न्यू सब्सटेंसेस फॉर्म्ड। वो जो नया सब्सटेंस बनेगी उसको हम केमिकल चेंज बोलते हैं। तो इसमें जो है, इसमें चीज़ में आप देखोगे कि इसमें जो अपनी इंटरनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं ना केमिकल प्रॉपर्टीज़ में, वो जैसे रिएक्टिविटी ऑफ अदर सब्सटेंसेस, वो सब चीज़ें डिस्कस करते हैं। इसको मैं आप आपको एक्सप्लेन करती हूँ। आप देखो, जैसे एक आयरन है, आयरन का पीस है, कुछ भी ले लो आप, कोई भी आयरन का पीस हो सकता है। वो जब पानी के कांटेक्ट में आता है और एयर के कांटेक्ट में होता है, एयर में ऑक्सीजन होती है। आपने ओरिजिनल आयरन का पीस देखा, वो एकदम ग्रे से कलर का होता है, और जब वो पानी में के कांटेक्ट और एयर के कांटेक्ट मीन्स ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा तो थोड़ी देर बाद में क्या होता है, उसके ऊपर ब्राउन ब्राउन सी लेयर बन जाती है। Have you noticed? Brown layer बन बन जाती है ना। तो ब्राउन लेयर को क्या बोलते हैं हम? उसको हम रस्ट बोलते हैं। ये देखो, इसमें जो इसकी चीज़ें, जो एयर की, वाटर की और आयरन की अपनी प्रॉपर्टीज थी, वो प्रॉपर्टीज जो अब रिएक्ट करती हैं दूसरी चीज़ों के साथ तो एक नया सब्सटेंस बनता है, that is rust. ठीक है, ये डिटेल में आपको यही चैप्टर, इसी चैप्टर में आगे समझाया जाएगा। अभी सिर्फ आपको केमिकल प्रॉपर्टी में समझा रही हूँ, ये इंटरनल प्रॉपर्टीज होती हैं। ठीक है, अब हम डिस्कस करते हैं आगे रिवर्सिबल प्रोसेस। अब रिवर्सिबल प्रोसेस क्या होता है, रिकॉल करो सिक्स क्लास। सिक्स क्लास में आपने रिवर्सिबल प्रोसेस पढ़ा था। वो वो होता है जो प्रोसेसेस और changes that can be reversed, जो प्रोसेसेस या चेंजेस रिवर्स हो जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप रबर बैंड को स्ट्रेच करते हो और पहले रबर बैंड ली, उसको स्ट्रेच किया, उसके बाद में फिर उसको छोड़ दिया, तो वो ओरिजिनल शेप में आ जाएगी, ओरिजिनल साइज में आ जाएगी। उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी तो कोई चेंज नहीं हुई ना। So this is reversible process. ऐसे ही कुछ भी हो सकता है आपका, water to melt, water to ice, water को फ्रीज किया आइस बनी, और आइस को मेल्ट किया तो वाटर बन गया, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस है। आगे बात आती है हमारी इरिवर्सिबल प्रोसेस की। इरिवर्सिबल प्रोसेस क्या होता है? वो प्रोसेसेस और changes that can not be reversed. अब आपने ये भी सिक्स में पढ़ा था, कुछ प्रोसेसेस ऐसे होते हैं या चेंजेस ऐसे होते हैं जो रिवर्स नहीं ही हो सकती। जैसे इसको मैं आपको एक, एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। मान लो आपने एक ट्री लिया, वुडन लॉग लिया बड़ा सा, ठीक है, वुडन लॉग लिया, उसको छोटे छोटे पीसेस में काट दिया, उसको छोटे छोटे पीसेस में आपने काट दिया, तो हर एक पीस की फिजिकल प्रॉपर्टी तो सेम रही, ठीक है, तो इसमें वो तो सेम रही, पर वो पीसेस को आप जोड़ के आप एक ट्री या एक बड़ा लॉग बना सकते हो दोबारा? No. So this is an example of irreversible process. ठीक है, ऐसे ही रिवर्सिबल प्रोसेस भी होते हैं और इरिवर्सिबल प्रोसेस भी होते हैं। ठीक है बेटे, अब आगे डिस्कस करते हैं। ये तो कुछ चीज़ें थी जो आपको पता होना चाहिए, सो वो आपको बेसिक मैंने फैक्ट्स डिस्कस किए हैं। अब डिस्कस करते हैं फिजिकल चेंज की, कि फिजिकल चेंज क्या होती है। वो तो जस्ट मैंने ओवरव्यू दिया था, अब मैं आपको डिटेल में इसको एक्सप्लेन करके बताती हूँ।
अब ये देखो, a change in which only the physical properties such as size, shape, color or state of any substance are changed and new, no new substance formation takes place. ये फिजिकल चेंज की एक एक डेफिनेशन है, मतलब है। वो क्या कह रहा है, फिजिकल चेंज वो होता है जिसके बीच में आपकी फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है, शेप, साइज, कलर, स्टेट, वो सब चीज़ें चेंज होती है एक सब्सटेंस की, पर उसकी जो कोई नया सब्सटेंस उसमें नहीं बनता है। जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दी थी ये वुड वुड की, वुड लॉग की, वुडन लॉग लिया, उसको आपने जब अपने छोटा छोटा काट दिया तो क्या हुआ, उसकी प्रॉपर्टी तो हर छोटे पीस की वही सेम रही ना वुड लॉग की जो बड़े की थी, सिर्फ उसका साइज शेप चेंज हुआ है और कुछ नहीं चेंज हुआ। Next is most of the physical changes are reversible. तकरीबन फिजिकल चेंजेस रिवर्सिबल होते हैं, पर कुछ चेंजेस होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं। अभी मैंने आपको बैक पिछली स्लाइड में समझा के हटी हूँ। जैसे रिवर्सिबल में आप क्या एग्जाम्पल ले सकते हो, रिवर्सिबल में जैसे आपने स्ट्रेचिंग ऑफ रबर बैंड ले लिया, उसको रबर बैंड को स्ट्रेच किया, वो फिर वापस अपनी शेप छोड़ दिया, फिर वापस अपनी शेप में आ जाएगी, तो रिवर्सिबल है। या आपने एग्जाम्पल ले लो, आपने पेपर का रेक्टेंगल शीट ली, उसका आपने एरोप्लेन बनाया फोल्डिंग के साथ, पेपर फोल्डिंग की, आपने एरोप्लेन बनाया, वो पेपर से क्या हुआ, उस एरोप्लेन बना, पर उसको जब आपने खोला, वापस खोल दिया, तो वो वापस अपनी रेक्टेंगल शेप में आ गया, तो उसने अपनी फिजिकल प्रॉपर्टी पेपर ने चेंज नहीं की, so these are reversible. But ये बोला most of the physical changes are reversible, पर कुछ इरिवर्सिबल भी है। इरिवर्सिबल में जैसे हमने वुडन लॉग के छोटे छोटे पीसेस काटे, तो वापस उसमें आपका बड़ा वुडन लॉग नहीं बन सकता, सो it is irreversible. ठीक है, अब जैसे इसकी आगे मैं आपको अब नेक्स्ट फिजिकल चेंजेस की बोथ रिवर्सिबल इरिवर्सिबल के साथ आपको एग्जांपल्स बताती हूँ। First is tearing of paper. Paper आपने जितना मर्जी टीयर कर लो, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी वही रहेगी, वो चेंज नहीं होगी, हर छोटे पीस की भी वही प्रॉपर्टी रहेगी। Stretching of rubber band and then melting of ice. ठीक है, ये कुछ आपकी एग्जांपल्स हैं फिजिकल चेंज की, रिवर्सिबल भी हैं और इरिवर्सिबल भी हैं। अब जब पेपर आप फाड़ दोगे, टीयर कर दोगे, उसके बाद में बड़ी शीट आप नहीं बना सकते, टेप वगैरह लगाओगे पर वो बात नहीं बनेगी। स्ट्रेचिंग ऑफ रबर बैंड और मेल्टिंग ऑफ आइस, ये आपकी रिवर्सिबल चेंज है। ठीक है बेटा, तो ये मैंने आपको फिजिकल चेंज समझाया, फिजिकल चेंज क्या होती है और उसकी एग्जाम्पल्स। क्या डिस्कस करेंगे, अभी आपको फिजिकल चेंजेस मैं आपको फोर फाइव एग्जांपल्स के साथ समझा रही हूँ। तो फर्स्ट एग्जांपल पहले हम ले लेते हैं। फर्स्ट एग्जांपल क्या है? Dissolution of solid into liquid. Liquid में कोई सॉलिड चीज़ को आप डिसॉल्व कर रहे हो तो आप देख रहे हो फिजिकल चेंज है या नहीं है। इसमें जैसे मैंने एग्जांपल ली है, शुगर है, शुगर स्वीट टेस्ट होता है, मीठी होती है, वो वाटर में इजीली डिसॉल्व हो जाती है। आपने कभी देखा होगा, आप लेमनेड वगैरह बनाते हो, स्कैश बनाते हो, नींबू पानी बनाते हो, तो या और आप दूध में चीनी डाल के पीते हो तो वो आराम से डिज़ोल्व हो जाती है शुगर, पानी में दूध में हो जाती है ना, इजीली डिज़ोल्व हो जाएगी। सो, अब जब वो its solution in water also taste sweet, जब उसको आप डिज़ोल्व कर दोगे पानी में, पहले भी वो मीठी, ऐसे शुगर खाओगे ऐसे भी मीठी होती है, और जब उसको पानी में डिज़ोल्व कर दोगे तब भी मीठा होएगा। अब वो डिपेंड करेगा कितनी आपने क्वांटिटी शुगर की डाली है, ज़्यादा डाली है या कम डाली है, स्वीटनेस उस हिसाब से होगी, बट वो स्वीट जरूर होगा। Therefore sugar on dissolution does not lose its basic properties. उसने अपनी बेसिक प्रॉपर्टी को लूज नहीं किया शुगर ने डिसॉल्व होने के बाद में भी। Sugar solution on heating gets concentrated. जब अगर आप उसी शुगर सॉल्यूशन को गर्म करते हो तो वो कंसंट्रेट बन जाता है। जैसे आपके आपने देखा होगा आपके घर में आपकी मम्मा बर्फ़ी बनाते हैं या जैम जेलीज कुछ बनाते हैं, तो उस केस में वो शुगर की आ, शुगर सिरप को पानी में शुगर को डिसॉल्व करके उसको हीट करते हैं। जो वो हीट करते हैं तो वो कंसंट्रेट बन जाता है, ठीक है। अगर आप उसी कंसंट्रेट को ठंड, वो क्या करते हैं, वो गर्म कंसंट्रेट को ही थोड़ा ल्यूकवार्म कंसंट्रेट को यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? कभी आपने अपने पेरेंट्स से पूछा, अपनी मम्मा से पूछा कि आप ल्यूकवार्म क्यों यूज़ करते हो, आप ठंडा क्यों नहीं यूज़ करते? उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है, वो रीज़न मैं आपको बताती हूँ। अगर वो शुगर सोल्यूशन को कूल कर देंगे, ठंडा होने देंगे, तो हमें शुगर क्रिस्टल्स वापस मिल जाएंगे। When the sugar solution is cooled, we get the sugar crystals back. इसकी आपको मैं एग्जांपल देती हूँ जो आपने सब बच्चों ने देखी होगी। आप सारे बच्चों ने जलेबी जरूर खाई होगी। जलेबी खाते हो आप, आप देखो जब तो वो गर्म होती है जलेबी, वो जलेबी बनाने के बाद में वो आपका वो क्या करते हैं, उसको शुगर सिरप में डिप कर देते हैं, राइट। अगर तो आप गर्म खा रहे हो तब तो ठीक है, अगर आप उसको पड़ छोड़ दोगे, पड़ी रहने दोगे, तो वो ठंडी होने के बाद में उसके ऊपर वाइट वाइट सब्सटेंस कुछ आपको नजर आएगी। वो जो वाइट वाइट सब्सटेंस नजर आएगी वो और कुछ नहीं होता, वो शुगर क्रिस्टल्स होता है। वो आपको शुगर के फॉर्म में नहीं मिलेगी, सेम उस मतलब जैसे आपकी शुगर ओरिजिनल होती है वैसे नहीं मिलेगी, but that is sugar crystal. वो शुगर क्रिस्टल होता है। शुगर की फिजिकल प्रॉपर्टी वही है, मीठी ही रह रही है, शुगर की सिर्फ स्टेट चेंज हो रही है, शेप चेंज हो रही है, ठीक है।
Therefore dissolution of sugar in water is a physical and reversible change. ठीक है बच्चे, इसलिए अगर आप शुगर को डिसॉल्व करते हो लिक्विड में तो वो फिजिकल और रिवर्सिबल चेंज है। अब ये मैं आपको साइड पे मैंने देखो एक पिक लगाई हुई है, इस पिक से आपको समझाती हूँ। ये देखो पानी लिया हमने, इसमें हमने शुगर वन स्पून डाल दी, उसको डिसॉल्व किया अच्छे से, डिसॉल्व कर रहे हैं अच्छे से, मिक्स कर रहे हैं। मिक्स करने से क्या हो रहा है कि शुगर उसमें डिसॉल्व हो रही है। देखो पूरी शुगर डिसॉल्व होगी, अब आपको शुगर बिल्कुल भी उसमें नज़र नहीं आ रही, शुगर पार्टिकल कोई नहीं नज़र आ रहा, ठीक है। पर अगर आप इस पानी को टेस्ट करके देखोगे तो ये मीठा रहेगा। इसके बाद में इसको आप गर्म करोगे तो आपकी क्रिस्टलाइजेशन का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जब ज़्यादा गर्म कर लोगे फिर उसको ठंडा करोगे तो शुगर आपको वापस मिल जाएगी, बट वो क्रिस्टल्स की फॉर्म में मिलेगी। ठीक है बेटा, this is all about today's video. Next examples we will discuss in next videos. Thanks for watching.